नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। कोरोना को लेकर के देश से बहुत बुरी खबर है। भारत में भारी तबाही मचा रहे कोरोना ने पिछले 24 घंटों में तीन लाख पंद्रह हजार पाँच सौ बावन लोगों को संक्रमित किया है और इस दौरान जो है इक्कीस सौ से अधिक लोगों की डेथ हुई है। ये जो आंकड़ा है एक दिन के अंदर मिले मरीजों का दुनिया का सबसे बड़ा आंकड़ा है। इससे पहले अमेरिका में सबसे ज़्यादा 8 जनवरी को तीन लाख सात हज़ार लोग पॉजिटिव पाए गए थे। मरने वालों की संख्या 2101 हो गई है। इससे पहले मंगलवार को 2021 मौतें दर्ज की गई थी। पूरी दुनिया में भारत इकलौता देश है जहां एक दिन में इतनी मौतें हो रही है। बाकी सभी देशों में 1000 से कम लोग जान गंवा रहे हैं। इतनी ही नहीं है, एक्टिव केस भी तेजी से बढ़ रहा है। एक दिन में एक लाख तैंतीस हज़ार एक्टिव केस बढ़े हैं। इसके पहले सबसे ज़्यादा 18 अप्रैल को एक लाख उनतीस हज़ार और उससे पहले एक लाख पच्चीस हज़ार एक्टिव केस बढ़े थे। अब पूरे देश में बाईस लाख चौरासी हज़ार ऐसे मरीज हैं जिनका इलाज चल रहा है। तो जो रिकवर करते हैं और जो नए केसेज आते हैं, टोटल के बाद जो गैप बचता है वही एक्टिव केसेज होते हैं, क्योंकि उनका इलाज चल रहा होता है। बात करें ओवरऑल आंकड़ों की तो पिछले 24 घंटे में एक लाख उनासी हज़ार रिकवर हुए हैं और अब तक जो है कुल संक्रमित लोगों की संख्या बढ़ कर के एक करोड़ उनसठ लाख हो गई है और जो अब तक ठीक हुए हैं लोग वो एक करोड़ चौंतीस लाख और अब तक जो कुल मौत हुई है वो एक लाख चौरासी हज़ार। जिन मरीजों का इलाज चल रहा है उसमें बाईस लाख चौरासी हज़ार लोग शामिल हैं। आपको बता दें कि सबसे ज़्यादा कहर maharastra में है, जहां सड़सठ हज़ार चार सौ अड़सठ, उसके बाद uttar pradesh का नंबर है तैंतीस हज़ार एक सौ छः, delhi में चौबीस हज़ार छः सौ अड़तीस, कर्नाटक में तेईस हज़ार पाँच सौ अंठावन, केरल में बाईस हज़ार चार सौ चौदह, राजस्थान में चौदह हज़ार छः सौ बाईस, छत्तीसगढ़ में चौदह हज़ार पाँच सौ उन्नीस, मध्य प्रदेश में तेरह हज़ार एक सौ सात, गुजरात में बारह हज़ार पाँच सौ तिरपन, बिहार में बारह हज़ार दो सौ बाईस, तमिलनाडु में ग्यारह हज़ार छः सौ इक्यासी, पश्चिम बंगाल में दस हज़ार सात सौ चौरासी लोग कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। वाकई में ये जो आंकड़ा है ये बहुत ही चिंतित करने वाला है। तो इस पर हम नज़र बनाए हुए हैं, जैसे कोई अपडेट मिलेगा आपसे साझा करेंगे। आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए इन खबर। Thank you.